Good morning students, Bhadra के सबसे बड़े एजुकेशन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का मैं संदीप शर्मा हार्दिक स्वागत करता हूं। देखिएगा, हमारी एक्सरसाइज 6.1 चल रही थी और हमने कुछ क्वेश्चन किए हैं। इसमें से बच्चों को कुछ डाउट आया है जो कि 6.1 का क्वेश्चन नंबर 5। अब यहाँ आप देखिएगा, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है, इनको आप सही कर लें। आपको दिया गया है 5 cos square 60 degree plus 4 sine square 30 degree plus tan square 45 degree बटे में sine square 30 degree plus cos square 45 degree है। यहाँ थोड़ा सा चेंज करके आप लिख लीजिएगा, यहाँ आप लिख लीजिए सेक स्क्वायर 30 डिग्री और साइन यहाँ रखिएगा माइनस का। ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है भाई क्वेश्चन, और क्योंकि लास्ट में आंसर इसका मैच नहीं कर रहा है इसलिए आप ये कर लीजिएगा। अब देखिए, आपका एक्सरसाइज 6.1 का क्वेश्चन नंबर 5 है। 5 cos square 60 degree plus 4 sec square 30 degree minus tan square 45 degree बटे में sine square 30 degree plus cos square 30 degree, इसको हल करना है भाई। अब आप मुझे बताएं कि cos square 60 degree, cos 60 का मान कितना होता है भाई? 1/2। कितना होता है? 1/2। तो 5 इंटू, मैं यहां मान रख रहा हूं 1/2 और यहां स्क्वायर है तो मैंने 1/2 का क्या रखा? स्क्वायर। शायद तक अब आपको सारणी बताने की आवश्यकता नहीं है, क्लियर है। फिर भी कोई डाउट आता है तो पिछली क्लासेस आप देख लीजिएगा। 5 इंटू कोस स्क्वायर 60 डिग्री है, तो आप देखिए 5 इंटू कोस 60 डिग्री का मान कितना होता है? 1/2। तो यहां स्क्वायर है तो आपका आ गया 1/2 की स्क्वायर, साइन बीच में है प्लस का, 4 इंटू, अब आप देखिएगा सेक 30 डिग्री का मान, आप मुझे ये बताएं सेक 30 डिग्री का मान क्या होता है? 2/√3, 2/√3 और इसकी बेटा क्या आ गई भाई? स्क्वायर। साइन बीच में है माइनस का और tan 45 की वैल्यू होती है 1 बटे में साइन 30 डिग्री की वैल्यू होती है 1/2 और इसका क्या हो गया? स्क्वायर। साइन बीच में आपका है प्लस और यहां कोस 30 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है? √3/2 और इसकी क्या है भाई? स्क्वायर। अब बताइएगा यहां तक क्लियर है कि नहीं? मैंने यहां जस्ट मान रखा है, कोस 60 का मान रखा और इसकी स्क्वायर है तो यहां स्क्वायर रख दिया, साइन बीच में है प्लस का, 4 इंटू सेक 30 डिग्री का मान रखा, 2 बटे में √3 होता है और यहाँ स्क्वायर है तो स्क्वायर रख दिया, साइन है बीच में माइनस का, और tan 45 का मान होता है 1 और स्क्वायर है तो भाई 1 की स्क्वायर तो कितना होता है, 1 ही होता है। अब देखिए साइन 30 का मान होता है 1/2 और स्क्वायर है तो यहाँ भी स्क्वायर रख दिया, साइन बीच में है प्लस का और कोस स्क्वायर 30 डिग्री का मान होता है, कोस 30 का मान आपका √3/2 है और इसका स्क्वायर कर दिया। अब देखिए इसको सोल्व करता हूं मैं, 5 इंटू 1 की स्क्वायर होती है 1, 2 की स्क्वायर होती है 4, प्लस 4 इंटू 2 की स्क्वायर आपकी है 4 और √3 की स्क्वायर कितना है 3, क्योंकि √3 को √3 से गुणा करेंगे, रूट के अंदर एक ही संख्या है तो रूट क्या हो गया, कैंसल। अब आगे आप देखिएगा माइनस का 1 बटे में आपका आ गया 1 की स्क्वायर आपका 1 है और 2 की स्क्वायर कितना होता है 4, प्लस में √3 की स्क्वायर 3 बटे में कितना आ गया 4। अब आप देखिएगा 5 एकम 5 बटे में कितना है भाई 4, प्लस में 4 चौके 16 बटे में कितना है भाई 3, माइनस का 1/1 लिख दूं तो कोई फर्क पड़ेगा क्या, और बटे में आपका है बेटा यहां 1/4 प्लस 3 बटे में 4। अब आगे देखिए यहां 5 5 एकम 5 बटे में 4 प्लस 4 चौके 16 बटे में कितना है 3, माइनस 1 को मैं 1/1 लिख दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और बटे में आपका है 1/4 प्लस 3 बटे में 4। अब देखिए बेटा यहाँ इनका मैं एलसीएम लेता हूँ तो 4 3 और 1 का एलसीएम कितना आ गया भाई 12, तो यहाँ आपका एलसीएम आता है 12, एलसीएम कितना आ गया भाई 12। अब देखिए 4 3 12, 3 5 15, बीच में साइन किसका है भाई प्लस का। अब देखिए 3 चौके 12, 3 चौके 12 और 4 आ गया, 4 को मैंने 16 से गुणा किया तो कितना आ गया भाई 64। 16 चौके कितना होता है 64, साइन बीच में किसका है माइनस का। अब यहां 1 को 12 से भाग दिया 12, 12 एकम 12, और यहां बेटा बटे में चल रहा है, नीचे वाले का एलसीएम आ गया आपका 4, 4 एकम 4, 1 एकम 1, साइन बीच में है प्लस का। अब यहां 4 को 4 से भाग दिया, फिर 1 आया और 1 को 3 से गुणा किया, कितना आ गया 3। अब यहां आप देखिए 15 और 64 दोनों तो प्लस के हैं और 12 किसका है, माइनस का। आप मुझे बताएं 15 में से 12 गया 3, 3 प्लस का बच गया और 64 के साथ हमने क्या कर दिया भाई, जोड़ दिया। 64 और 3 कितना हो गया 67, बटे में कितना है 12, और बटे में 3 और 1 कितना है भाई 4 बटे 4, 4 एकम 4, नीचे तो एक ही बच गया। इसका अर्थ आपका आंसर कितना आ गया 67 बटे 12। देखिए क्वेश्चन नंबर 5 में आपको डाउट आया था, एक तो आपका इसमें मिसप्रिंट दिया गया है, आंसर के अनुसार नहीं है, दूसरा ये भी करोगे और आप क्वेश्चन नंबर 5 जो आपको बुक में दिया गया है वो भी करना आप, ठीक है ना। इसके 5 नंबर का पार्ट 1 और 2 मान लेना, इसके आंसर के अकॉर्डिंग है ये क्वेश्चन मिसप्रिंट दिया गया है, बट आप प्रश्न वो भी साथ में करना। क्वेश्चन नंबर 5 का वो पार्ट नंबर 1 रखना और इसको पार्ट नंबर 2 रखना। मैं एक बार फिर से थोड़ा सा रिपीट कर देता हूं बेटा कि 5 cos square 60 degree plus 4 sec square 30 degree minus tan square 45 degree बटे में है sine square 30 degree plus cos square 30 degree. अब यहां आप देखिएगा कोस 60 की वैल्यू होती है 1/2 और स्क्वायर है तो यहां कितना आ गया 1/2 की स्क्वायर प्लस में 4 इंटू सेक 30 डिग्री का मान होता है 2/√3 और यहाँ स्क्वायर है तो स्क्वायर रख लिया, साइन बीच में है माइनस का और tan 45 की वैल्यू 1 है, स्क्वायर है तो यहाँ भी स्क्वायर रख लिया, साइन स्क्वायर 30 डिग्री की वैल्यू भाई 1/2 और यहाँ स्क्वायर है तो 1/2 का स्क्वायर रख लिया। उसके बाद देखना भाई कोस 30 डिग्री का मान आपका √3/2 है तो यहाँ भी स्क्वायर है तो स्क्वायर रख लिया। देखिए 1 का स्क्वायर 1 हो गया, 2 का स्क्वायर कितना हो गया 4, साइन बीच में है प्लस का, 2 का स्क्वायर कितना है भाई 4, √3 का स्क्वायर है 3, माइनस 1 का स्क्वायर कितना है भाई 1। अब आपने 5 को 1 से गुणा किया 5 आया, बटे में कितना है 4, साइन बीच में प्लस का है, 4 को 4 से गुणा किया कितना आ गया भाई 16 और बटे में कितना है 3, माइनस का 1 को 1/1 रखा। अब आगे आप बेटा देखिएगा इनका एलसीएम आता है आपका 12, एलसीएम आ गया 12, 4 3 12, 3 5 15, साइन किसका है बीच में प्लस का, 3 चौके 12 और 4 को मैंने 16 से गुणा किया तो 16 चौके कितना आ गया 64, साइन बीच में है माइनस का, अब 1 को 12 से किया 12, 12 एकम 12 और बटे में बेटा यहाँ देखिए इनका एलसीएम 4 आता है तो एलसीएम मैंने 4 लिया, 4 एकम 4, 1 एकम 1, साइन बीच में है प्लस का, 4 एकम 4 और 1 3 3, तो यहाँ 3 और 1 कितना आ गया 4, तो 4/4 कितना भाई 1। और यहाँ 15 में से 12 गया 3, क्योंकि ये प्लस का ये प्लस का और ये किसका माइनस का, तो 15 में से 12 गया कितना 3, 3 और 64 कितना हो गया 67 और बटे में 12। आपका आंसर कितना आ गया 67 बटे में 12। देखिएगा शायद तक अब आपको कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा। इसके बाद बेटा आप क्वेश्चन नंबर देखिएगा 12, क्वेश्चन नंबर 6.1 का क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, आपकी स्टेटमेंट दी गई है, सिद्ध कीजिए। अब आपको प्रूव करना है कि cos 30 degree plus sin 60 degree, sin 60 degree बटे में आपका है 1 plus cos 60 degree plus sin 30 degree, sin 30 degree. ये आपका है question number 12 is equal to, आपको प्रूव करना है कि √3/2 के इक्वल है ये। आपको ये सिद्ध करना है कि ये जो लेफ्ट हैंड साइड है वो इस राइट हैंड साइड के बराबर है। और आपको क्वेश्चन क्या दिया गया है, cos 30 degree plus sin 60 degree बटे में 1 plus cos 60 degree plus sin 30 degree बराबर आपका है √3/2। आपको प्रूव करना है कि ये लेफ्ट हैंड साइड है इस राइट हैंड साइड के इक्वल है। तो सबसे पहले हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया, यहाँ लेफ्ट हैंड साइड लिया और बेटा आपका लेफ्ट हैंड साइड है cos 30 degree, cos 30 degree plus में sin 60 degree बटे में 1 plus cos 60 degree plus में sin 30 degree. हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया सबसे पहले और आपका LHS है cos 30 degree plus sin 60 degree plus बटे में 1 plus cos 60 degree plus sin 30 degree. अब देखिएगा बेटा, यहां मैं इनकी वैल्यू रखता हूं और आप मुझे बताएं कि cos 30 degree, cos 30 degree की वैल्यू कितनी होती है, जो कि किसकी हो गई sin 60 की। तो cos 30 degree की वैल्यू बताइएगा कितनी होती है, √3/2। साइन बीच में फिर प्लस का है बेटा, sin 60 degree की वैल्यू भी कितनी होती है √3/2।
और बटे में 1 प्लस कोस 60 की वैल्यू कितनी होती है 1/2 प्लस साइन 30 की वैल्यू भी कितनी होती है 1/2। सारणी को आप अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा, मैंने पिछली दोनों क्लासें में आपको अच्छे तरीके से करवाई है। फिर भी कोई दिक्कत आती है आप कमेंट बॉक्स में डाल दिया करो, मैं वही करवा दूंगा आपको। अब देखिए √3/2 प्लस √3/2 है और बटे में क्या है 1 प्लस 1/2 प्लस 1/2। बेटा आप देखिएगा, आप ऊपर वाले का मैं एलसीएम लेता हूं तो क्या आ गया यहाँ, इसका एलसीएम 2 आ गया, 2 एकम 2 और 1 को √3 से गुणा किया बेटा आपका आता है √3। साइन बीच में आपका किसका है प्लस का, 2 एकम 2, 1 को √3 से गुणा किया फिर आपका आ गया √3 और आपका बटे में 1/1 मान लूं तो कोई फर्क पड़ेगा क्या, यहाँ एलसीएम कितना आ गया बेटा आपका 2, 1 को 2 से 2, 2 एकम 2, इनमें तो शायद तक आपको कोई दिक्कत नहीं आती होगी। 2 एकम 2, 1 एकम 1 प्लस में 2 को 2 से भाग दिया 1, 1 को 1 से गुणा किया आपका आ गया 1। अब देखिए √3 कितनी बार है एक बार, √3 कितनी बार है एक बार, एक बार और एक बार कितना हो गया, बीच में प्लस है तो भाई दो बार। तो बेटा यहां आ गया आपका 2 √3 बटे में कितना है 2, और फिर इसके बटे में देखिएगा 2 और 1 3, 3 और 1 4, 4 बटे में कितना आ गया 2। अब बेटा देखो 2 से ये 2 कैंसिल हो गया, 2 एकम 2 और यहां 2 दूनी कितना हो गया 4। अब आप मुझे बताएं ऊपर क्या बच गया भाई, आपका ऊपर बच गया √3 और नीचे बच गया आपका 2। तो लेफ्ट हैंड साइड किसके बराबर है भाई, राइट हैंड साइड के। शायद तक इस क्वेश्चन में आपको कोई डाउट नहीं है, समझ में आ गया होगा। हमने आपका 12वां क्वेश्चन है कि आपको प्रूव करना है कि ये लेफ्ट हैंड साइड है इस राइट हैंड साइड के इक्वल है। अब देखिए इसके बाद हम अगला क्वेश्चन करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिएगा क्वेश्चन नंबर 13। 13वां क्वेश्चन है 4 कोट स्क्वायर। आपका 13वां क्वेश्चन है 4 कोट स्क्वायर। कुछ बच्चों की डिमांड थी कि सर हमें ऑनलाइन करवाओ तब एक एक क्वेश्चन करवाया करो, तो मैं अभी आपको एक्सरसाइज के एक एक क्वेश्चन करवाऊंगा। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप है ना कमेंट बॉक्स में डाल दिया करो, मैं वह क्वेश्चन दोबारा करवा दूंगा। अब देखिए 4 कोट स्क्वायर 45 डिग्री माइनस का सेक स्क्वायर 60 डिग्री sec square 60 degree minus का sine square 30 degree, sine square 30 degree बराबर आपका है 1/4। आपको प्रूव करना है बेटा कि ये लेफ्ट हैंड साइड है इस राइट हैंड साइड के इक्वल है, जो कि आपको लेफ्ट हैंड साइड क्या दी गई है, LHS लिखता हूं मैं, आपको लेफ्ट हैंड साइड दिया गया है 4 into cot square 45 degree minus sec square 60 degree minus sine square 30 degree. ये बेटा आपको लेफ्ट हैंड साइड दी गई है और आपको प्रूव करना है कि ये लेफ्ट हैंड साइड है राइट हैंड साइड 1/4 के बराबर है कि नहीं। तो देखिए अब मैं मान रखता हूं 4 इंटू बेटा कोट 45 डिग्री का मान कितना होता है, 1 होता है, और यहां स्क्वायर है तो मैंने क्या रखा 1 की square minus sec square 60 degree का मान, जल्दी से बताइएगा सेक स्क्वायर 60 डिग्री का मान कितना होता है 2, तो यहां 2 की भी क्या आ गई square minus sine square 30 degree का मान, जल्दी से बताइएगा साइन 30 का मान कितना होता है 1/2, और इसकी भी क्या होगी स्क्वायर। अब आप देखिएगा 1 की स्क्वायर होती है 1, 4 एकम 4, माइनस का 2 दूनी 4, और फिर यहां बेटा आपको माइनस का 1/4 दिया गया है, और आगे देखिएगा माइनस का 1/4। आप मुझे बताएं, चाहे एलसीएम कर लेना चाहे सीधा सोल्व करना, ये प्लस का है ये माइनस का है, यहाँ क्या बच गया माइनस का 1/4, मीन्स आपका लेफ्ट हैंड साइड है वो राइट हैंड साइड के इक्वल है, जो कि आपका लेफ्ट हैंड साइड है वो राइट हैंड साइड के इक्वल है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 13। मेरे ख्याल से किसी को कोई डाउट नहीं है। अगर यहाँ आप एलसीएम लेके करना चाहो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, चाहे आप एलसीएम लेके भी करना। अब इसके बाद देखना मैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट करवाता हूं। आपका क्वेश्चन नंबर 14 है, क्वेश्चन नंबर आपका 14 है, ये बताना है कि लेफ्ट हैंड साइड है वो राइट हैंड साइड के इक्वल है। अगर इक्वल है तो आप रखना कि LHS is equal to RHS, अगर इक्वल नहीं है तो नहीं है। अब देखिए जैसे कि आपका क्वेश्चन नंबर 14 है, मैं यहाँ क्वेश्चन लिखता हूं पहले कि sine 30 degree into sine square 60 degree, sine 30 degree into में साइन स्क्वायर 60 डिग्री plus में 3 cos 60 degree, 3 cos 60 degree into tan 45 degree, ये आपको बेटा दिया गया है लेफ्ट हैंड साइड, और बराबर है कि नहीं ये आपको सिद्ध करना है, बराबर है 2 sec square 45 degree minus cosec square 90 degree, minus का कोसेक स्क्वायर 90 डिग्री। आपको ये प्रूव करना है कि लेफ्ट हैंड साइड बराबर है कि नहीं राइट हैंड साइड के, दोनों हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो ये आपकी लेफ्ट हैंड साइड है और ये आपकी क्या है, राइट हैंड साइड है। अब देखिएगा मैं यहाँ लेफ्ट हैंड साइड लेता हूँ, आपकी LHS है यहाँ कि sine 30 degree, sine 30 degree into sine square 60 degree plus 3 cos 60 degree into में tan 45 degree. ये आपकी बेटा लेफ्ट हैंड साइड है। सबसे पहले तो अपने को लेफ्ट हैंड साइड सोल्व करना है, फिर आपको क्या करना है, राइट हैंड साइड सोल्व करना है। देखिए साइन 30 डिग्री की वैल्यू आप जानते हो कि क्या होती है, 1/2 इंटू में साइन 60 की आपकी कितनी होती है, √3/2, और इसका क्या है बेटा स्क्वायर प्लस 3 इंटू कोस 60 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है भाई, 1/2। उसके बाद देखिएगा tan 45 degree की वैल्यू कितनी होती है, इंटू में tan 45 की वैल्यू होती है a। अब आप देखिए इसको मैं सोल्व करता हूँ, 1/2 इंटू √3 की स्क्वायर कितना है भाई, 3 बाई में 4 प्लस 3/2, क्योंकि 3 को 1 से गुणा किया आपका एक ही 3 आता है। अब आगे आप देखिएगा इनका 3, 3 को 1 से गुणा किया 3 और 4 दूनी कितना हो गया 8 प्लस 3 बटे में 2। बेटा यहाँ इनका लघुत्तम आ गया 8 और यहाँ आ गया 3 प्लस 2 चौके 8, 4 3 12, 12 और 3 कितना होता है 15 बटे में 8। बेटा ये आपका है left hand side. Left hand side को हमने सोल्व किया तो हमारी वैल्यू आती है 15 बटे में 8। अब यहां मैं लेता हूं राइट हैंड साइड, RHS लेता हूं, 2 sec square 45 degree minus cosec square 90 डिग्री। ये आपकी क्या है, राइट हैंड साइड। अब देखिए यहाँ इनकी मैं वैल्यू रखता हूँ तो आप मुझे बताएं कि सेक 45 डिग्री का मान कितना होता है, √2, तो यहाँ स्क्वायर है तो 2 इंटू में सेक 45 का मान आपका √2 है और इसका क्या कर दिया स्क्वायर माइनस। अब यहाँ देखिए कोसेक 90 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है भाई, 1, और यहाँ भी कितना आ गया भाई, 1 की स्क्वायर। शायद तक किसी बच्चे को यहाँ तक कोई डाउट नहीं है। अब आगे देखिए √2 का स्क्वायर कितना होता है, 2, तो 2 इंटू 2 माइनस 1, तो आपका 2 दूनी 4 और माइनस 1, आपकी राइट हैंड साइड कितनी आ गई भाई, 3। राइट हैंड साइड कितनी आती है, 3, और लेफ्ट हैंड साइड कितनी है भाई, 15/8। तो आपका left hand side right hand side के इक्वल नहीं है, तो आपका आंसर रहेगा कि left hand side is not equal to right hand side. ये दिया गया है, इसी के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। हमें क्वेश्चन नंबर जो कि 14 दिया गया उसी के अनुसार कर रहे हैं। उन्होंने अपने को ये दिया गया है, ये आपको लेफ्ट हैंड साइड दी गई है, ये राइट हैंड साइड दी गई है। सबसे पहले हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया, sine 30 degree into sine square 60 degree plus 3 cos 60 degree into में tan 45 degree. मैंने यहाँ इसकी वैल्यू रखी 1/2, इसकी होती है √3/2, स्क्वायर है तो यहाँ भी स्क्वायर कर दिया, प्लस 3 इंटू 1/2 गुणा में कितना है 1। बेटा यहाँ 1/2, 3/4, 3 एकम 3, 3/2, और इसका फिर आप देखिएगा यहाँ 3 एकम 3, 4 दूनी 8 प्लस 3/2, एलसीएम आया बेटा 8, तो 8 एकम 8, 1 को 3 से गुणा किया 3 आ गया आपका, 2 चौके 8, 4 3 12 और 3 कितना हो गया 15। ये आता है बेटा आपका 15/8 और RHS आपका है 2 sec square 45 degree minus cosec square 90 degree. यहाँ सेक 45 डिग्री की वैल्यू कितनी है भाई, √2, √2 होती है कि नहीं। अब देखिए √2 की स्क्वायर का मतलब कितना हो गया 2, 2 दूनी 4 माइनस का 1, आपकी वैल्यू आती है 3। मीन्स लेफ्ट हैंड साइड आपका आता है 15/8 और राइट हैंड साइड आपका आता है 3। तो left hand side is not equal to right hand side. इसके बाद देखिएगा अगला क्वेश्चन हम करते हैं। शायद तक आपको अच्छे से समझ में आ रहा है। आप रेगुलर काम कर दिया करो भाई। काम करने के बाद ग्रुप में आप अपना, ग्रुप के अलावा मेरे पर्सनल नंबर पर्सनल नंबर पे आप ना अपना काम सेंड कर दिया करो, रेगुलर का मैं जितना काम करवाता हूँ। उसके बाद आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर आपका है, क्वेश्चन नंबर 15 मैं आपको करवा चुका हूं भाई। क्वेश्चन नंबर 15 आपकी कल की क्लास में मैं करवा चुका हूं। देखिए क्वेश्चन नंबर 16, आपका क्वेश्चन नंबर 16 है, क्वेश्चन नंबर 16 है sine 60 degree plus sine 30 degree. आपको दिया गया है साइन 60 डिग्री प्लस में साइन 30 डिग्री बटे में sine 60 degree minus sine 30 degree, sine 60 degree minus sine 30 degree. ये आपको लेफ्ट हैंड साइड दी गई है और इक्वल दिया गया है tan 60 degree plus tan 45 degree, tan 60 degree plus tan 45 degree बटे में आपका है tan 60 degree minus tan 45 degree, tan 60 degree minus tan 45 degree. देखिएगा बेटा, आपको क्वेश्चन नंबर 16 ये दिया गया है कि sine 60 degree plus sine 30 degree बटे में sine 60 degree minus sine 30 degree बराबर है आपका tan 60 degree plus tan 45 degree बटे में tan 60 degree minus tan 45 degree. आपको ये प्रूव करना है कि left hand side is equal to right hand side हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। तो सबसे पहले मैं लेता हूं लेफ्ट हैंड साइड। आपकी LHS है sine 60 degree plus sine 30 degree बटे में साइन 60 डिग्री माइनस का साइन 30 डिग्री। आपकी लेफ्ट हैंड साइड ये है, इनकी मैं वैल्यू रखता हूं। अब आप देखिएगा साइन 60 डिग्री की बात करूं मैं तो साइन 60 डिग्री का मान होता है अंडर रूट 3 बटे में 2, और उसके बाद देखिएगा यहां साइन 30 डिग्री का मान होता है 1 बटे में 2। उसके बाद आप देखिएगा साइन 60 डिग्री का मान होता है अंडर रूट 3 बटे में 2 माइनस का 1 बटे में 2। यहां मैंने वैल्यू रखी साइन 60 डिग्री की अंडर रूट 3/2 है और यहां साइन 30 डिग्री की 1/2 है।
साइन 60 डिग्री की √3/2 है और माइनस का यहाँ साइन 30 डिग्री की 60 की तो आपकी अंडर रूट 3/2 है और साइन 30 की कितनी है भाई 1/2। अब इसको मैं सोल्व करता हूँ। देखिए ऊपर वाले की यहाँ एलसीएम आता है इसका 2, 2 को 2 से डिवाइड किया 1 आता है, 1 को √3 से मल्टीप्लाई किया √3 आता है और प्लस में 2 को 2 से भाग दिया 1, 1 1 कम 1 और बटे में आपका आता है, यहाँ भी आपका एलसीएम कितना है 2, यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, तो यहाँ कितना आ गया √3 माइनस 1। अब आप मुझे बताएं ये भाग में है, इसको गुणा में चेंज करूँगा तो ये 2 ऊपर आ जाएगा और √3 माइनस 1 नीचे ही है। अब इस 2 से 2 क्या हो जाएगा कैंसल, तो आपका लेफ्ट हैंड साइड कितना आ जाएगा √3 प्लस 1 बटे में √3 माइनस 1। आपका लेफ्ट हैंड साइड आ गया √3 प्लस 1 इंटू में √3 माइनस 1। अब देखिए मैं राइट हैंड साइड लेता हूं और आपकी राइट हैंड साइड है, ये आपकी राइट हैंड साइड है, आपकी बेटा राइट हैंड साइड है tan 60 degree. Right hand side क्या है, tan 60 degree plus में tan 45 degree बटे में tan 60 degree minus का tan 45 degree. बेटा ये आपकी राइट हैंड साइड है, इनका मान मैं रखता हूं तो देखिएगा tan 60 degree की वैल्यू कितनी होती है, जल्दी से बताइएगा। √3 प्लस में tan 45 की वैल्यू होती है 1 और यहाँ tan 60 की क्या होती है √3 और माइनस का 1। तो बोलिएगा आपकी राइट हैंड साइड है √3 प्लस 1 बटे में √3 माइनस 1 और आपकी बेटा लेफ्ट हैंड साइड है √3 प्लस 1 बटे में √3 माइनस 1। मीन्स आपका लेफ्ट हैंड साइड है वो राइट हैंड साइड के क्या है भाई, इक्वल है। Left hand side is equal to right hand side. मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद आप क्वेश्चन नंबर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 17 भी मैं करवा चुका हूं। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए आप, आपका क्वेश्चन नंबर 18।